ओम जय श्री कृष्ण मित्रों, शास्त्र कहते हैं कि 18 दिनों के महाभारत युद्ध में उस समय की पुरुष जनसंख्या का 80% सफाया हो गया था। युद्ध के अंत में संजय कुरुक्षेत्र के उस स्थान पर गए जहां संसार का सबसे महानतम युद्ध हुआ था। उसने इधर-उधर देखा और सोचने लगा कि क्या वास्तव में यही युद्ध हुआ था? यदि यहाँ युद्ध हुआ था तो जहाँ वो खड़ा है वहाँ की जमीन रक्त से सराबोर होनी चाहिए थी। क्या वो आज उसी जगह पर खड़ा है जहाँ महान पांडव और श्री कृष्ण खड़े थे? तभी एक वृद्ध व्यक्ति ने वहां आकर धीमे और शांत स्वर में कहा कि आप उस बारे में सच्चाई कभी नहीं जान पाएंगे। संजय ने धूल के बड़े से गुब्बारे के बीच में दिखाई देने वाले भगवा वस्त्रधारी एक वृद्ध व्यक्ति को देखने के लिए उसकी तरफ सिर को घुमाते हैं। मुझे पता है कि आप कुरुक्षेत्र युद्ध के बारे में पता लगाने के लिए यहाँ हैं, लेकिन आप उस युद्ध के बारे में तब तक नहीं जान सकते जब तक आप ये नहीं जान लेते कि असली युद्ध है क्या, असली महाभारत है क्या। बूढ़े आदमी ने रहस्यमय ढंग से कहा, तुम महाभारत का अर्थ जानते हो? तब संजय ने उस रहस्यमय व्यक्ति से पूछा। वो कहने लगा कि महाभारत एक महाकाव्य है, एक गाथा है, एक वास्तविकता भी है, लेकिन निश्चित रूप से यह एक दर्शन भी है। वृद्ध व्यक्ति संजय को और अधिक सवालों के चक्कर में फंसाकर मुस्करा रहा था। आप मुझे बता सकते हैं कि दर्शन क्या है? संजय ने निवेदन किया। जब अवश्य जानता हूं, बूढ़े आदमी ने कहना शुरू किया कि पांडव कुछ और नहीं बल्कि आपकी पांच इंद्रियां हैं, दृष्टि, गंध, स्वाद, स्पर्श और श्रवण। और क्या आप जानते हैं कि कौरव क्या हैं? उसने अपनी आंखें संकीर्ण करते हुए कहा कि कौरव ऐसे सौ तरह के विकार हैं जो आपकी इंद्रियों पर प्रतिदिन हमला करते हैं, लेकिन आप उनसे लड़ सकते हैं और जीत भी सकते हैं। पर क्या आप जानते हैं कैसे? संजय ने फिर से ना में सिर हिलाया। जब krishna आपके रथ की सवारी करते हैं, यह कहकर वो वृद्ध व्यक्ति बड़े प्यार से मुस्कुराया और संजय अंतर्दृष्टि खुलने पर जो नवीन रत्न प्राप्त हुआ उस पर विचार करने लगते हैं। krishna आपकी आंतरिक आवाज, आपकी आत्मा, आपका मार्गदर्शक प्रकाश हैं और यदि आप अपने जीवन को अपने हाथों में सौंप देते हैं तो आपको फिर चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, वृद्ध आदमी ने बताया। संजय अब तक लगभग चेतन अवस्था में पहुंच गया था, लेकिन जल्दी से एक और सवाल लेकर आया, फिर कौरवों के लिए द्रोणाचार्य और भीष्म क्यों लड़ रहे थे? वृद्ध आदमी कहता है कि भीष्म हमारे अहंकार का प्रतीक हैं, अश्वत्थामा हमारी वासनाएं इच्छाएं हैं जो कि जल्दी नहीं मरती। दुर्योधन हमारी सांसारिक वासनाओं इच्छाओं का प्रतीक है। द्रोणाचार्य हमारे संस्कार हैं। जयद्रथ हमारे शरीर के प्रति राग का प्रतीक है कि मैं ये देह हूं, इसका भाव है। द्रुपद वैराग्य का प्रतीक है। अर्जुन मेरी आत्मा है, मैं ही अर्जुन हूं और स्वनियंत्रित भी हूं। krishna हमारे परमात्मा हैं। पांच पांडव पांच नीचे वाले चक्र भी हैं, मूलाधार से विशुद्ध चक्र तक। द्रौपदी कुंडलिनी शक्ति है, वो जागृत शक्ति है जिसके पांच पति अर्थात पांच चक्र हैं। ओम शब्द ही krishna का पांच जन्य शंखनाद है और जो मुझ और आप आत्मा को ढांढस बंधाता है कि चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूं। अपनी बुराइयों पर विजय पाओ, अपने निम्न विचारों, निम्न इच्छाओं, सांसारिक इच्छाओं, अपनी आंतरिक शत्रुओं यानी कौरवों से लड़ाई कर, अर्थात अपनी मटेरियलिस्टिक वासनाओं को त्याग कर और चैतन्य पाठ पर आरूढ़ हो जा। विकार रूपी कौरव अधर्मी एवं दुष्ट प्रकृति के हैं। श्री krishna का साथ होते ही बहत्तर हजार नाड़ियों में भगवान की चैतन्य शक्ति भर जाती है और हमें पता चल जाता है कि मैं चैतन्यता, आत्मा जागृति हूं, मैं अन्न से बना शरीर नहीं हूं। इसलिए उठो, जागो और अपने आप को, अपनी आत्मा को, अपने स्वयं के सच को जानो, भगवान को पाओ। यदि भगवत प्राप्ति या आत्म साक्षात्कार है, यही इस मानव जीवन का सर्वोच्च लक्ष्य है। ये शरीर ही धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र है। धृतराष्ट्र अज्ञान से अंधा हुआ मन है।
अर्जुन आप हो, संजय आपके आध्यात्मिक गुरु हैं। वृद्ध आदमी ने दुखी भाव के साथ सिर हिलाया और कहा कि जैसे जैसे आप बड़े होते हैं, अपने बड़ों के प्रति आपकी धारणा बदल जाती है। जिन बुजुर्गों के बारे में आपने सोचा था कि आपके बढ़ते वर्षों में वे संपूर्ण थे, अब आपको लगता है कि वे सभी परिपूर्ण नहीं हैं, उनमें दोष हैं। और एक दिन आपको ये तय करना होगा कि उनका व्यवहार आपके लिए अच्छा या बुरा है। तब आपको यह भी एहसास हो सकता है कि आपको अपनी भलाई के लिए उनका विरोध करना या लड़ना भी पड़ सकता है। यह बड़ा होने का सबसे कठिन हिस्सा है और यही वजह है कि गीता महत्वपूर्ण है। संजय धरती पर बैठ गया, इसलिए नहीं कि वो थका हुआ था, बल्कि इसलिए कि वो जो समझ लेकर यहाँ आया था वो एक एक कर धराशायी हो रही थी। लेकिन फिर भी उसने लगभग फुसफुसाते हुए एक और प्रश्न पूछा, तब कर्ण के बारे में आपका क्या कहना है? आह, वृद्ध ने कहा, आपने अंत में सबसे अच्छा प्रश्न बचा कर रखा हुआ है। कर्ण आपकी इंद्रियों का भाई है, वो इच्छा है, वो सांसारिक सुख के प्रति आपके राग का प्रतीक है। वो आपका ही एक हिस्सा है, लेकिन वो अपने प्रति अन्याय महसूस करता है और आपके विरोधी विकारों के साथ खड़ा दिखता है और हर समय विकारों के विचारों के साथ खड़े रहने के कोई न कोई कारण और बहाना बनाता रहता है। क्या आपकी इच्छा आपको विकारों के वशीभूत होकर उनमें बह जाने या अपनाने के लिए प्रेरित नहीं करती रहती हैं? वृद्ध ने संजय से पूछा। संजय ने स्वीकारोक्ति में सिर हिलाया और भूमि की तरफ सिर करके सारी विचार श्रृंखलाओं को क्रमबद्ध कर मस्तिष्क में बैठाने का प्रयास करने लगा। और जब उसने अपने सिर को ऊपर उठाया, वो वृद्ध व्यक्ति धूल के गुब्बारों के मध्य कहीं विलीन हो चुका था। लेकिन जाने से पहले वो जीवन की वो दिशा एवं दर्शन दे गया था जिसे आत्मसात करने के अतिरिक्त संजय के सामने अब कोई अन्य मार्ग नहीं बचा था। तो महाभारत दो हैं। एक महाभारत जो कथा जो आप लोगों ने कौरव और पांडव क्षत्रियों की लड़ाई के बारे में सुना, और एक महाभारत जो आपके अपने शरीर के अंदर होती है। तो आज हमने उसका ज्ञान प्राप्त किया। अस्तु, जय श्री कृष्णा।